वेलकम बैक टो आनोदी वीडियो गाइस तो आज की शूड़ा हम सिखेंगे यहाँ पर आपकी जो एंड्रोइड टीवी रेती है जो उसका जो कीबोर्ड की सेटिंग यहाँ आप कैसे चेंज कर सकते हो जैसे नॉर्मली जो इंग्लिश में आ जाता है तो आपको यहाँ पर इ और यजिने हीनोब का सकते हो चलिक साथ नॉत शूरत करते हैं कीबोर्ड के लेंग्वेज चेंज करने के बारे में बात दो आप जैसे हाँ यहाँ पे योटूब या फिर कोई भी से क्रेंजटिर आपो यहाँ पर देखने मिल जाता बडट यहाँ पर हम इसे चेंज करने वाले settings में जाके तो make sure आपको इस video को पूरा देखना है तो आपको यहाँ पर सबसे पहले settings को open कर ले आपने TV के TV के settings open करने पर आपको यहाँ पर चले जाने system में system में जाने के बाद आपको आपके TV अलग होगी कुछ model की तो आप यहाँ पर सर्च कर लेना Google पर आपको मिल जाएगा system कहाँ पर आपके TV का system में जाने के पाद आपको आपके keyboard में keyboard में जाने के पाद आपको go board मिलेगा जो Google का प्री इंस्टॉल आपको टीवी में मिलता है keyboard अगर आपके पास keyboard नहीं होगा तो या फिर कोई दूसरा हो सकता है तो keyboard अलग अलग नाम से भी हो सकते हैं इसके सबसे पहले हम सेटिंग्स देख लेते हैं जी बोर्ट सेटिंग में जाते हैं यहाँ पर आपको language का एक option मिलेगा तो आप देख सकते हो system default करके देगा तो आ रहता है है आप अपने जो mobile से अपके TV का आप लिख कर सकते हो लायक जैसे remote को आप यहाँ यूज कर सकतो वैशे आपको यहां पर ich remote करके यहाँ प्लिक कर देने वर्चक की बोड़र बड्यक है जैसे आपको फिर वैंवर्च की बोड़र आपको यहां पर 2 मिल जाएंगे तो आपको यहा पे देख लेज आ अपको कौन सा सिलेट करना है मैंने यहा पे दोनों सिलेट करके रख लिया कभीगा वर क्या होता एक निमोट ना मिल पाता तो हम यहा पे इससे अपने मोबल से चालू कर देते अगर आपको कुछ प्रॉब्लम आये तो आप नीचे कमेंड करके पूश सकते हों में इसे रिप्ले करने के पूरी तरी कोशिस करूँगा अगर आपको वीडियो थोड़े भी इंट्रेस्टिंग लगी इसे उड़े को लाइक कर देना और अपने दोस्तों को साथ भी शेर कर देना